वालाइब स्टाइल की बात करो गाउं जाए हम अगर गाउं को देखते तो बहुत साही सी सुविधा होती है जिससे लोग बंचित होते हैं उन्हें वह सुविधा है नहीं मिल पाती है तो कैसे देखते हैं कि वहां तरब सुविधा पहुचे और कैलाज जी जिस तरह से आगे कि सुविधा है शेशनिक बागी के हैं जो भी है तो बहुत सारी कम नजर आती है वहां से लोग बंचित है उस सुविधा हों से तो कैलाज जी का जो निर्ने बहुत अच्छा है मैं उनको दिल से शुखर गुजार हो कि उन्हें ने गाउं के बारे में सोचा जबकि बंबे म रहते हुए उनका गाउं तो जैसे केलाज जी ने निर्ने लिया है ऐसा हर एक अपना जो बाहर से गाउं से मुंबे में आया है वो ऐसा सुचना लगए को तो गाउं भी पीछे ने रहेगा सब को स्विधा में लीगी तो कैलाज जी को मैं उनके कारे के लिए जो काम ने दे आपने ऐसा देखा है कि आपको देखकर लगा हुई गी बड़ी समस्या क्यों ने सॉल्ट होई है जंता के लिए क्यों इतनी बड़ी समस्या बनी हुई है हाला कि ऐसा है कि आपने जो सुविधा है गोर्मन की तरफ से तो हर जगा लांच होती है पर उसका प्रापर रियक ने हो पता है गाव में वो सुविधा वहां तक पोच्टी है खाली डाकुमेंट पोच्टी है जबकि प्रैक्टिकल में कुछ होता नहीं है उसकी वज़े से य सुविधा को और लोक aí कहिंता है तो क्या लगता है कि आपको लगता है कि उतके से वुदा को लाब मिल ना चाहिए जो उसके हगदा ए घोवर्मन ने उनके लिए सुविधा बनाई है तो क्का आफिकल में वहाँ सब चीजे होनी चाहिए तो कहला जी किस तरह से आप गाउं तक सुधाओं को यूजडाओं को जिसका फाइदा मिनना चाहिए वहां के लोगों को किस तरह तक होचाने कावकारी करने जा रहे हैं? हम BZP सोचल मेडिया मोर्चा के अंतरगत हैं हमारे चालना जिल्ला में घंसाओं की तालुगा में हम लोग वहां पे फैला जो मॉडल है तो वहां पे हम स्टार्ट करेंगे 273 विलेज है 273 विलेज में जितने ही गोर्मेंट, सेंटर गोर्मेंट और स्टेट गोर्मेंट की योजना है वो हम आम जंदर तक पहुचनाई का काम कर रहे हैं हमने एक मॉडल बनाय है पाच एम्बूलस, पाच डिजिटर कार्स, उसमें एम्बूलस पे पाच एम्बी बेस डॉक्टर्स, नर्स रहेंगे और पूरे गाउ में दो दिन होल्ड का एक हमारा यूनिट रहेगा उस उनिट ने वहाँ पे जितने ही नीडी पूर पीपल को किस तरह से उनकी समझ्चा है उसके उपर हाल किया जाएगा वहाँ पे फ्री आप कॉस्ट, मेडिशन, प्री आप कॉस्ट, काफी चीजे चो लगेगी जो वहाँ के गाउ के पूर पीपल है उनको हम लोग वो हेल्थ फ्री क्याप को वहाँ पे ले रहे हैं तो जो गाउडी संक्या दो सो तिहतर आपने बताई है तो लोग जादा होंगे, जुवदारी जादा होंगी तो किस तरह से टीम होगे और किस तरह से आप उसकारे को सब्स तरीके से करवाएंगे हम लको हरग में हमारे जो वैन रहे hygión वैन उसमें सारे हिकुमेंट्स मेडिसीन सब 6 रहे हम लोगों यह तीन महीने से हमने प्लाणिंक किया है हरग में जाके किस का क्या प्रोब्बलम से होँ हैं मेडिकल केंप लेंगे, फ्रीव्प कॉस्ट लेंगे और वहां पे जितने ही वंचित लोग हैं जो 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 सीधार से तो उनका फॉर्मज भी दिया जाएगा डी कल का 2 लाइगे इंसुर्ब्स किया जाएगा 2 लाइगे डिया जाएगा किसान सम्मान निदी योजना के फॉर्म किया जाएगा, आलुशमान भारती योजना का बाचला का, सब फॉर्म के साथ हम लोग वहाँ पे पूरा गाउ में समशन बुक्त दिशा के आउग ले जाने का हमारा ये प्रियास रहेगा तो कब से इसकी सुरुवात हो जाएगी? बाचपा के एमारे काफी दिस्टी के लऊशा अशाफ दान वेजी है, हमारे जो रेल्वे मिनेस्टर है, हो भी हमें ओं में मार्गदेशन करते रहते हैं और आप दूं के मार्गदेशन में ही वहाँ पे हम ये सब कुच प्रोग् tyreम करने जा रहे हैं आप क्या खहना चाहेंगी के इंकारिकों की लगणा जवर्द मननीडी परसंस करी अगर जो हैल पहुजाने की उन्होंने सोच रखे तो आप कैसे देख देखेंगे इसे सबसे पहले तो मेरा नाम अलें तुदेजा और मैं बेसकी राश्य से हूँ और यहां पर सेट लो तो काफी ताइम से इंडिया में तो आपको भी बताए कि राश्य और इंडिय का जो रिलेशन्शिप बहुत अच्छा है और मुझे बच्पत से इंडिया से बहुत प्यारता और यहां पर रहने के बाद वो प्यार उत्ता भर गया तो मैं पर काफी ताइम से सोच रहे थी कि काश में भी कुछ कर सको इस कांट्री के लिए जिलो ने मुझे जगा दी और बहुत सारी चीज़े दे तो अभी जब से मेरी मुलाकात कलश जी से हुए मैंने वेका कि यह भ जी आपरे